Hello everyone, welcome you all once again at Lokesh sir unlimited study zone. शुरू करने जा रहे हैं पेपर 2018 KVS PGT का, जो कि पेपर आपका तेईस तेईस दिसंबर 2018 को हुआ था ये paper. Okay, KVS PGT का ये जनरल पेपर है। तो देखिए पार्ट टू लिखा हुआ है, भाग दो पेडागॉजी शिक्षा शास्त्र। पेडागॉजी का क्वेश्चन यहाँ पर करेंगे। देखिए आइए देखते हैं, बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन है। ट्वेंटी क्वेश्चन आए थे, देखते हैं आपने कैसे कितने सही किए हैं, मिलान करते जाइए अपने आंसर्स का। तो which of the following is not true about the mentally retarded children. आपको बताना है कि मंदबुद्धि बालकों के लिए इनमें से कौन सा कथन सत्य नहीं है। उनमें सामान्यीकरण की योग्यता अभाव होता है, मतलब चीज़ों को सामान्यीकरण नहीं कर पाते हैं, जनरलाइजेशन नहीं कर पाते हैं, बिल्कुल गलत बात है। देखिए ए, एक मिनट एक मिनट, यहाँ पर पहले क्वेश्चन को आप देख लीजिए, उसके बाद आगे हम बताएंगे। क्वेश्चन देख लीजिए, मंदबुद्धि बालकों के लिए कौन सा सही नहीं है। देखिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सही नहीं पूछा करते हैं, मतलब कि not correct. Okay, not correct. देखिए not correct बताना है कि कौन सा करेक्ट नहीं है। तो पहला क्वेश्चन, पहला ऑप्शन दिया गया है, उनमें सामान्यीकरण की योग्यता का अभाव होता है। ओके, सामान्यीकरण आसानी से नहीं कर पाते हैं, तो बात सही है कि वे सामान्यीकरण आसानी से बिल्कुल नहीं कर पाते हैं, ये बात भी सही है। इनमें अमूर्तिकरण में कठिनाई होती है, ये बात भी बिल्कुल सही है। उनकी संप्रेषण योग्यता तो बहुत खराब होती है, क्योंकि भाई साहब मंद बुद्धि हैं तो संप्रेषण की योग्यता खराब होगी। वे कारण प्रभाव संबंध को समझ सकते हैं, इफेक्ट एंड कॉज को समझ सकते हैं। भाई मंद बुद्धि है तो इफेक्ट एंड कॉज को कैसे समझेंगे? They can understand the cause and effect relationship, बिल्कुल नहीं, कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप को अच्छे से इंटरप्रेट नहीं कर पाते हैं। ओके, किसी चीज़ का कारण दिया है तो उसका प्रभाव नहीं समझ पाते हैं, कोई चीज़ का प्रभाव दिया है तो उसका कारण वो नहीं समझ पाते हैं, इसलिए उनको मेंटली रिटार्डेड चिल्ड्रन कहा जाता है। एम आर चिल्ड्रन अर्थात मंदबुद्धि के बालक मेंटली रिटार्डेड चिल्ड्रन कहा जाते हैं। कमेंट बॉक्स में लिखिए कि मंदबुद्धि के बालकों का जो I Q होता है वो कितना से कितना हुआ करता है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये क्वेश्चन लगभग सभी बच्चों को बनता है। कह रहा है कि एक बालक जो है डॉग को गॉड पढ़ता है और हैट को टैप पढ़ता है, तो बताइए वह किस प्रकार की निःशक्तता से पीड़ित है। मतलब child who reads dog as god और bat as tap suffer from the which type of disability. तो कौन सी डिसेबिलिटी भाई, इसको डिसलेक्सिया है, जिसको पठन विकार बोलते हैं या वाचन विकार भी बोला जाता है। ओके, छोटे बच्चे अक्सर क्या करते हैं, गर्मी को गमरी, डॉग को गॉड बोला करते हैं, तो इस तरीके से ये एक पठन विकार है, तो ये भी हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा for conducting lab experiment, physics के एक्सपेरिमेंट को करने के लिए सबसे ज़्यादा है science laboratory should necessarily have, ठीक है ना, फिजिक्स के एक्सपेरिमेंट को करने के लिए कौन सा चीज़ सबसे पहली होनी चाहिए, ठीक है ना। तो देखिए भौतिकी के प्रयोग को करने के लिए एक प्रयोगशाला में कौन सा अनिवार्य रूप से होना चाहिए भाई, गैस कनेक्शन केमिस्ट्री के लिए जरूरत है, जल निकासी की प्रणाली तो कोई जरूरत ही नहीं है, प्राकृतिक रोशनी एवं संतावन सान सामवदन यानी वेंटिलेशन है। तो प्राकृतिक रोशनी भाई साहब कुछ चैप्टर्स में इस्तेमाल होता है, जिसमें जैसे कि ऑप्टिक्स लाइट वगैरह के चैप्टर में इस्तेमाल होता है, मगर उसके लिए सबसे पहले आपको क्या लगेगी, प्रदर्शन मेज लगेगी, क्योंकि करोगे कहाँ प्रदर्शन। तो करेक्ट आंसर इसका ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, डिमॉन्स्ट्रेशन टेबल जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ओके, एक साइंस टीचर है, विज्ञान के एक शिक्षक ने शैक्षणिक सत्र प्रारंभ होने के लिए विद्यालय ग्रामीण विद्यालय में कार्यभार संभाला। निम्नलिखित में से कौन सा परीक्षण करना चाहिए?
परिस्थितिगत नैदानिक उपलब्धि परीक्षण या इन बास्केट पर। भाई ज्वाइनिंग किया तो सबसे पहले बच्चों का लेवल जानेगा तो करेक्ट आंसर क्या होगा? परिस्थितिगत परीक्षण उसे करना पड़ेगा। तो करेक्ट आंसर इसका ए, परिस्थितिगत परीक्षण। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन में आते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 55 है। निम्न में से कौन सी संप्रेषण की चारित्रिक विशेषताएं हैं? निम्न में से कौन सी संप्रेषण यानी कि कम्युनिकेशन की चारित्रिक विशेषताएं हैं? इनमें विचारों, तथ्यों और राय के आदान प्रदान शामिल है। भाई बिल्कुल सही बात है, विचारों, तथ्यों और राय का आदान प्रदान होता है। Okay, it is the exchange of the fact, option, opinion and ideas, बिल्कुल सही बात है। यह एक सतत प्रक्रिया। देखो भाई जब तक दो लोग बात करते हैं तो कम्युनिकेशन जो होता है वो सतत हुआ करता है। ओके, इधर वाला भी भेजता है, इधर वाला भी, बट ये देखो हमेशा सही नहीं है। सतत प्रक्रिया मतलब लगातार चलने वाली प्रक्रिया है ना। सतत प्रक्रिया मतलब लगातार चलने वाली प्रक्रिया जो है, <clears throat> सतत प्रक्रिया मतलब लगातार चलने वाली प्रक्रिया। तो कुछ तरीके में इसको आप मान सकते हो कि ये सतत प्रक्रिया आ, मतलब लगातार चलने वाली, मतलब बिल्कुल है ही है लगातार चलने वाली, उसमें क्या दिक्कत है? मतलब जब तक सामने वाला बात कर रहा है तो ये लगातार ही चलेगी जब तक उसको उसकी बात समझ में नहीं आती है। तो एक तरीके से सतत प्रक्रिया जो लगातार होती है। तो मैं कहूँगा भाई बी ऑप्शन भी सही है, ठीक है ना। अगले बार यह शाब्दिक और गैर अशाब्दिक दोनों प्रकार से भाई इशारों से होता है, जैसे कि क्रिकेट में रेफरल लेते हैं तो इशारों से भी कम्युनिकेशन होता है। तो ए वाला सही है और सी वाला सही है। तो ए और सी वाले ऑप्शन देख लो भाई साहब, ए और सी वाले दो ऑप्शन दिख रहे हैं, एक तो ये दिख रहा है और ये दिख रहा है। अब देखो कह रहा है यह प्रकृति में समकालिक होता है, यह प्रकृति में समकालिक होता है। तो मैं तो मानता हूँ भाई इसको समकालिक होता है। करेक्ट आंसर मेरे को लग रहा है A C and D, but जो आपको के वी एस की आंसर शीट आई है उसने ए बी सी को माना है, उसने डी को नहीं माना है। मतलब उसने ये कहा है कि यह प्रकृति में समकालिक नहीं भी होता है, कोई ज़रूरी नहीं कि समकालिक हो। तो एक बार आप लोग इसको चेक करिए, हम्म एक बार इसको चेक करिए। क्वेश्चन जो जो के वी एस ने इसका आंसर दिया वो दिया है ए बी सी, मतलब इसने ए बी को भी सतत प्रक्रिया तो है ए बी सी, और इसको समकालिक नहीं बोला है, है ना। इन लोगों ने क्या बोला है, समकालिक नहीं बोला है। तो मैं कह रहा हूँ कि भाई ए सी डी होना चाहिए, ए भी होगा, सी भी होगा और डी भी होगा, है ना, क्योंकि समकालिक होता है। मगर के वी एस ने जो इसका आंसर दिया है वो क्या दिया है, ए बी सी। तो मैंने दोनों बातें आपको बता दी हैं, आप लोग थोड़ा सर्च करिए और कमेंट बॉक्स में अपने महत्वपूर्ण सुझाव जरूर दीजिए इसके बारे में। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है भाई, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है एक अच्छी परीक्षा में क्या नहीं होना चाहिए। ओके, एक अच्छी परीक्षा में क्या नहीं होना चाहिए, तो एक अच्छी परीक्षा जो है वो कैसी नहीं होनी चाहिए भाई, सब्जेक्टिविटी नहीं होनी चाहिए उसमें, है ना, किसी विशेष पॉइंट को लेकर के बात नहीं होनी चाहिए। बच्चे की ऑब्जेक्टिविटी सबसे अच्छी होती है। ओके, विधिमान्य होनी चाहिए, विश्वसनीयता होनी चाहिए, बट व्यक्ति परखता मतलब एक पर्टिकुलर टास्क को लेकर के एक पर्टिकुलर सोच के साथ जो होता है पेपर नहीं बनाया जाना चाहिए, उसके मल्टीपल एस्पेक्ट होने चाहिए पेपर बनाए जाने के। तो ये एक good test should not have what subjectivity, मतलब व्यक्ति परखता लेकर के, अगर व्यक्ति परखता आप कर दोगे तो अच्छा टेस्ट नहीं कहला पाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, निःशक्तता के सामाजिक मॉडल के अनुरूप कथन को पहचानिए। भाई निःशक्तता के सामाजिक मॉडल के अनुरूप मतलब सोशल मॉडल के अकॉर्डिंगली जो है आपको इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है उसको पहचानना है। क्षति को चिकित्सा या अन्य उपचारों से ठीक किया जाना चाहिए। क्षति को यदि कोई क्षति हो जाती है तो इसको चिकित्सा या अन्य उपचारों से ठीक किया जाना चाहिए। क्या इसको सोशल मॉडल मानता है? अगला, निःशक्तता समाज के व्यवस्थित होने के तरीके से उत्पन्न होती है। जो निःशक्तता है उस समाज के व्यवस्थित होने के तरीके से उत्पन्न होती है। दूसरा ऑप्शन, क्षति ध्यान केंद्रित होती है और बच्चे अपने आप में ही महत्वपूर्ण हुआ करते हैं। बच्चे जो हैं अपने आप में ही महत्वपूर्ण हुआ करते हैं। यह निःशक्तता के बारे में मॉडल दिया गया है। तो इसका करेक्ट आंसर जो केवीएस के आंसर शीट में दिया गया है वो कितना दिया गया है? B C N D. Okay, <clears throat> तो इसका answer B C N D ही रख लीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए, एक बहुस्थलीय अध्यापक, बहुस्थलीय मतलब कि क्या कहा गया इंग्लिश में बहुस्थलीय को, है ना, an in iti itinerant, okay, itinerant teacher क्या कहा गया? इटिनरेंट टीचर क्या होता है? Qualified for the offer, qualified to offer the special service in the different inclusive integrated school, विभिन्न समावेशी एकीकृत विद्यालयों में विविध सेवा देने के लिए प्राप्त योग्यता प्राप्त हो भाई, <clears throat> है ना, ये बात भी नहीं है। दूसरा, expert in number of the curriculum, बिल्कुल बात गलत है। Okay, a special teacher appointed for the particular inclusive school, एक विशेष समावेशी विद्यालय के लिए नियुक्त किया गया एक विशेष अध्यापक, तो यही इसका करेक्ट आंसर है। एक विशेष समावेशी विद्यालय के लिए <clears throat> नियुक्त किया गया विशेष अध्यापक, अस्थायी तथा तदर्थ आधार पर नियुक्त एक विशेष अध्यापक, बिल्कुल गलत बात है, ये बात भी नहीं है। ओके, तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? थ्री। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है पाठ्यक्रम बनाने में कक्षा के स्तर के अनुधार पे विषय वस्तु को विभाजित करने का काम किया है। भाई कक्षा के विषय वस्तु स्तर के आधार पे विषय वस्तु को जो विभाजित किया जाता है कक्षा के स्तर के आधार पे, कक्षा को क्या बोलते हैं इंग्लिश में? Grade one, grade two, grade three, grade four, तो इसे बोलते हैं विषय वस्तु का श्रेणीकरण यानी कि ग्रेडेशन। ओके, तो करेक्ट आंसर इसका क्या है? ग्रेडेशन ऑफ the content, तो श्रेणीकरण किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन क्या है? दूरसंचार और मीडिया उद्योग में सेवाओं, विषय वस्तु पेशकश तथा संचार के माध्यमों में एक, एक प्रौद्योगिकी के अंतर्गत लाने की प्रक्रिया को कहते हैं। भाई किसको लाया जा रहा है? हाँ, मुख्य प्रौद्योगिकी के अंतर्गत दूरसंचार और मीडिया उद्योग सेवाओं, उद्योग में सेवाओं, विषय वस्तु पेशकश और संचार के माध्यमों को एक मुख्य प्रौद्योगिकी में ला, मतलब कि जितना भाई मीडिया है उसको सब कुछ को एक प्लेटफॉर्म में ला दिया गया है, तो इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है मल्टीमीडिया। इसको क्या बोला जाता है? मल्टीमीडिया बोला जाता है। इंटीग्रेटेड मीडिया नहीं बोला जाता। बहुत सारे आंसर कमेंट बॉक्स में इंटीग्रेटेड मीडिया आ रहे हैं जो कि नहीं है। करेक्ट आंसर क्या है? मल्टीमीडिया। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है देखिए, अनुपूरक सही शिक्षण सामग्री, मतलब कि the idea behind supplementary learning material. Supplementary learning material का आइडिया क्या होता है? ओके, इसका idea provide material in less important areas, कम क्षेत्रों में सामग्री उपलब्ध कराना बिल्कुल नहीं। शिक्षार्थी को पुस्तक पढ़ने में रुचि उत्पन्न करना बिल्कुल नहीं। शिक्षार्थी की अनेक विषयों में रुचि को बढ़ाने के लिए, बिल्कुल सही बात है।
अनुपूरक सामग्री का उद्देश्य होता है further enrich learners interest in various subject, मतलब कि अलग अलग सब्जेक्ट में इसकी रुचि को बढ़ाने के लिए यूज किया जाता है इस चीज़ को। किसको भाई? अनुपूरक शिक्षण सामग्री यानी कि सप्लीमेंट्री लर्निंग मटेरियल को। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है the purpose of the achievement test is not to. Achievement test का पर्पस कौन सा भाई? देखिए अचीवमेंट टेस्ट का पर्पस क्या है, यह जानना कि छात्रों ने क्या सीखा है, सही बात है। यह जानना कि छात्र क्या कमजोर है, कमजोर औसत वर्गों में बांटना, बिल्कुल नहीं, ये तो डिस्क्रिमिनेशन हो गया और डिस्क्रिमिनेशन का सपोर्ट चाइल्ड साइकोलॉजी नहीं करती है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, ये नहीं होगा, क्योंकि क्वेश्चन ने पूछा उद्देश्य नहीं है, इसका ध्यान रखा करिए। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, one essential feature for the good teaching aid. Good teaching aid के एसेंशियल फीचर क्या है, एक अच्छी शिक्षण सहायक सामग्री की विशेष योग्यता क्या है, तो इसकी विशेष योग्यता होती है लो कॉस्ट नहीं, पॉपुलर नहीं, इजी टू हैंडल भी नहीं, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपकी ज्ञानेंद्रियाँ जो होती हैं उसमें क्या होनी चाहिए, एक्टिव होनी चाहिए, मतलब कि अधिकतम ज्ञानेंद्रियों की भागीदारी होनी चाहिए, तभी वो शिक्षक सामग्री जो होगी इंपॉर्टेंट हो जाएगी, बढ़िया होगी। Okay, grape vine communication, grape vine communication का मतलब होता है अनौपचारिक। ग्रेप वाइन कम्युनिकेशन का मतलब होता है अनौपचारिक संप्रेषण। अनौपचारिक संप्रेषण दो प्रकार के संप्रेषण हैं, औपचारिक और एक अनौपचारिक, तो अनौपचारिक संप्रेषण कहलाता है, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, ग्रेप वाइन संप्रेषण क्या कहलाता है, इनफॉर्मल। ओके, एक फॉर्मल होता है, एक इनफॉर्मल होता है, ठीक है ना। चलिए अगला देखिए, the concept of the curriculum development exclude. भाई concept of the curriculum development, curriculum development मतलब पाठ्य चर्च, पाठ्यक्रम जो बनाया जाता है, है ना, पाठ्यक्रम जो बनाया जाता है, वैसे पाठ्यक्रम को सिलेबस बोलते हैं, पाठ्य चर्चा होना चाहिए करिकुलम, है ना। तो भाई साहब इसमें से किस चीज़ को इंक्लूड नहीं किया जाता है, किस चीज़ को इंक्लूड नहीं किया जाता है? भाई राष्ट्रीय लक्ष्य इंक्लूड होते हैं, सामाजिक लक्ष्य इंक्लूड होते हैं। ओके, देखिए पारिवारिक आकांक्षाएँ जो होती हैं, पारिवारिक आकांक्षाएँ बच्चों की इंक्लूड होती हैं, मगर अंतर्राष्ट्रीय विचार इंक्लूड नहीं होते हैं। ओके, तो अंतर्राष्ट्रीय विचार से बच्चे की पढ़ाई लिखाई का कोई मतलब नहीं है, तो इंटरनेशनल कंसिडरेशन को हमें तवज्जो नहीं देनी यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखिए, what is meant by the plus curriculum. भाई प्लस करिकुलम याद रखना, प्लस करिकुलम का संबंध किससे है, स्किल से है। किसके है, स्किल से है। ओके, तो देखिए स्किल कहाँ पर मिल रहा है, ये स्किल मिल गया हम लोग को, है ना। तो प्लस करिकुलम का मतलब क्या है, प्लस करिकुलम ऐसे कौशल क्षेत्रों पर आधारित पाठ्यक्रम जो विशेष आवश्यकता वाले बालकों की विशेष कठिनाई के प्रति विशिष्ट हो। जी हाँ, तो मतलब जो अपने पास विशेष स्पेशली नीड जो चिल्ड्रन हुआ करते हैं, सी डब्ल्यू एस एन वाले, है ना, है ना, स्पेशली नीड चिल्ड्रन जो होते हैं, C W S N children हुआ करते हैं, विशेष कठिनाई वाले बालक क्या कहलाते हैं, विशेष कठिनाई वाले जो विशेष आवश्यकता वाले बालक जो होते हैं, है ना, विशेष आवश्यकता वाले बालक, <clears throat> तो उनके लिए उनके स्किल एरियाज पर काम करने के लिए जो करिकुलम डेवलपमेंट किया जाता है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं प्लस करिकुलम। जो बच्चों की स्किल एरिया पर काम करता है उसको हम प्लस करिकुलम बोलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन आ चुका आपके सामने, हियरिंग इंपेयर्ड मतलब कि श्रवण बधिर जो बच्चे हुआ करते हैं क्या परेशानी करता है। भाई सुन नहीं पाएगा तो बोल नहीं पाएगा, क्योंकि सुनेगा नहीं तो उसे भाषा का ज्ञान नहीं होगा। तो करेक्ट आंसर क्या है, भाषा द्वारा संप्रेषण में बाधा उत्पन्न करेगा, मतलब कि barriers in the communication by the language. Correct answer हुआ इसका ए।
ओके, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ए। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, द सुझाव दिया जाता है कि एक अध्यापक निम्नलिखित, भाई कितने सी होते हैं, तो थ्योरी हुआ करती है six C and three S, okay, six C and three S द्वारा अपने संप्रेषण को सुधार कर सकता है। संप्रेषण मतलब कि कम्युनिकेशन में सुधार कर सकता है। निम्नलिखित विकल्पों में कौन सा सही है? तो correct answer is six C and three S, note कर लीजिए ये। Okay, six C and three S का फॉर्मूला नोट कर लीजिए। चलिए अगला देखिए, परियोजना का क्लासिक रूप है, परियोजना का पाठ्य योजना का, सॉरी पाठ्य योजना का क्लासिक रूप है। The classic format of the lesson plan, lesson plan का जो क्लासिक रूप कौन सा है? तो that is equal to Herbert का, हर्बर्ट के हर्बर्टियन स्टेप्स, हर्बर्टियन स्टेप जो है वो क्लासिक रूप है। चलिए अगला देखिए, which of the following plan में be least learner concern, मतलब कि जो बच्चों से कम केंद्रित है, कम सबसे कम शिक्षार्थी केंद्रित है, वो कौन सी प्रकार की योजना होती है भाई? तो होती है अनुदेशनात्मक योजना। अनुदेशात्मक यानी कि इंस्ट्रक्शनल प्लान जो हुआ करता है वो किसी काम का नहीं है। इंस्ट्रक्शन, इंस्ट्रक्शन प्लान जो है वो किसी काम का नहीं है, उसमें आप इंस्ट्रक्शन दे करके चले जाएंगे, वो बच्चों के लिए उतना इफेक्टिव नहीं हुआ करता है। तो चलिए ये रहे आज के हमारे ट्वेंटी क्वेश्चंस। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको कैसा लगा। अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।